मुझे अपने भाई के लिए अंडे से कुछ स्वादिश बनाना होगा मेरे पास एक अच्छा आइडिया है मुझे एक कटोरे में कुछ अंडे तोडने की जरुवत है वाँ, ऐसे और फिर थोड़ा दूड डाले ओराइट, ओराइट, ओराइट दूड डल गया, अब इसमें थोड़ा नमक बिलाएँगे और इसे मिक्स्टर से फेटे ये, ये कादबुद ओमलेट मिक्स्टर बन गया है अब हमें इसे अवन में डालना होगा इसे बेखोने देते है और अब हम इसे निकाल सकते है वाव, स्वादिश खुश्बू आ रही है ओ नहीं, मैं पूरी तरह से भूल गए कि ओमलेट आवन में था ओ, मेरे हाथ जल गए, बहुत जलन हो रही है लगता है अब सब ठीक हो गया अब हमें ओमलेट को एक प्लेट पर रखना है और इसे एलेक्स को परोज सकते है मैं एक अजबत कोखूँ, चलो इसे जल से जल उसके पास ले जाए बेलिसी मो आ, नहीं, हाँच, कितने जोर से छोट लगी मेरा पैर, मेरा बिचारा दर्ब से तरपता पैर, मुझे से जली से फूप मार कर ठीक करना होगा ओ, नांसी, तुम यहाँ हो, कोई काम था क्या, तुमने क्या बनाया है यह अजीब लग रहा है मुझे वह दो, और गंस से भी कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या, मुझे इसे चक्कर दिखना चाहिए आशा करता हो कि तुम मुझे कोई जान नहीं खिला रही हो यह अच्छा है, यह जेली जैसा दिख रहा है चल्द इसे खाता हूँ, बुरा नहीं है मुझे यह पसंद आया, क्या तुम इसे चक्कना चाहती हो हाँ, मुझे चाहिए, इससे फेट चुक्रा आले, अलेक्स, तुमने क्या किया है तुम किती गंदे हो, लेकिन यह फानी था चलो, आप खाना बनाते हैं और खेलते है यह, यहाँ अंडा है क्या यह चिकन है, क्या मैंने तुम्हारा अंडा ले लिया वाउ, मेरे पास एक आइडिया है मुझे तुरंत एक गलब की जरुवत है चलो, अब इसे फुलाए ओ, माफ करना चिकन हम इसे एक कपर लगाएंगे और फिर, एक अंडे को मग में तोड़ते है बढ़िया, अब हम सब कुछ लिचोड़ कर मिलाते है मुझे छेद बनाने के लिए एक सुई चाहिए वाउ, एक पैचन बनाते हुए पैन में सब कुछ डालेंगे वाउ, मैंने इसी खुबसूरती से किया है ये असली एग रोल है इसे जल्दी एलेक्स को दिखाने के जरुवत है मुझे कौन सा खीचना चाहिए? हाँ, यह बिल्कुल ठीक रहेगा तावर किसी हाल में गिरना नहीं चाहिए ओ, नहीं एलेक्स, यहाँ क्या चल रहा है? तुम ठीक तो हो मैं तुमारे एक नया ट्रीट लाई हूँ तुम इसे चखोगे? जल्दी इठो, मैं तुमारी मदब करती हूँ यहाँ, यहलो क्या तुमने फिश्य कुछ पकाया? चलो, इसे खा कर देखे अच्छी कुछ गुआ रही है वाँ, यह स्वादिष्ट है ला जवाब क्या तुम भी खाना चाहती हो? वाँ, स्वादिष्ट रेसिपी को फाइब स्टार वाँ, क्या मैंने एक दूलब शुदुर मुर्ग को खोज लिया है? वहाँ, वहाँ, बैठी है कितनी सुन्दा है वहाँ, तुम बहुत प्यारी हो ओ, गॉड मुझे अपने आखों पर विश्वास नहीं हो रहा है चोटी चीडियां, तुम इतना बड़ा अंडा कैसे दे सकती हो? वाँ, इससे जरूर कुछ बहुत स्वादिष्ट बन सकता है चलो इसे खोले वाँ, अंदर बड़ा अंडा है कूल मुझे तुरंट इससे पकाने के जरूरत है मुझे लगता है कि अब वाइलर मेरी मदद करेगा ओ, कितना गर्म है मुझे इसी की जरूरत थी अंडे को पूरा पकाने के लिए हमें बस थोड़ा इंजार करना होगा और अम मैं थोड़ा अराम कर सकती हूँ वाँ, क्या ये त्यार हो गया तो चलो, एलेक्स के पास चली तुम बहुत सुन्दर हो मैं तुम इस कब से कहना चाहता था मैं अरे, तुम यह क्या करे हो क्या वे किश करने जा रहे है अच्छा होगा मुझे किस कर ले ये तुम्हारे ले शर्मनाक है लेकिन मुझे पता है किसे कैसे ठीक किया जाए मैं अपनी नई डिश लाई हूँ यहाँ दो, मैं इसे चक्कर देखता हूँ इससे अजीब तरह कि बद्बू आ रही है और यहाँ दिख्री कुछ ऐसा ही रहा है है, मैं ट्राइ करता हूँ यह बहुत खराब है एक स्टार और एक डाट अंडा बहुत अच्छा है मैं इसे वाफल मेकर में पकाऊँगी चोट लगी लेकिन यह तूट गया मैं इसे वाफल मेकर में डाल देती हूँ और फिर इसे बन कर देती हूँ और थोड़ा इंजार करना होगा सब को स्तेयार है अब इसे एक प्लेट पर रखना होगा और इसे अलेक्स को सर्व करती हूँ उसे यह जुरूर पसंद आएगा और आप सबसे अच्छा खिलारी अलेक्स रिंग में जाता है और अपनी टीम के लिए बास्केट बॉल्फ वर्ल्ड कप लेता है हाँ ये आउच एलेक्स दर्द हो रहा है ओ नहीं क्या मेरे माती पर ब्रूस बन जाएंगे खेट चलो इसे भूल जाओ मैं तुम्हारे लिए एक नया ट्रीट लाई हूँ मुझे बहुत वोफी लग रही है मैं इसे खाता हूँ स्वादिश्ट इसे फाइब स्टार मिलना चाहिए वाव हेलो मच्छी क्योंकि तुम्हारा उप्योग अभी खाना पकाने में करेंगे तुम वाइट से योग को पूरी तरह से अलग कर सकती हो अभी अन्डा तूट गया और अब तुम्हारी बारी योग्स और वाइट्स अलग तुम बहुत अच्छी हो तुमने असानी से कर लिया चलो गाल पर वापस जा वाव यह कातिल तुस वहां से आई वाव वो मेरे लिक इंकले कर आई है कूल मैं वाइट्स को काला कर सकती हूँ बहुत बढ़िया अब पैन में सब कुछ ढालना बाती है मेरे पास उल्लू के आकार में एक साचा है जिसके उपर बड़ी आखे है अब मुझे अपना योग चाहिए मैं उन्हें इन आखों में डाल दूँगी सुन्दर अब सब कुछ एक प्लेट पर रख लेंगे और मोल निकाल देंगे वाव कमरे के चारोर स्केट करना बहुत अच्छा है ओ नैंसी हाई ओ नहीं मैं गिर रहा हूँ मुझे पकड़ो मेरे हाथ मैं तुभार ले एक नई डिश लेके आई हूँ मैं तुभारी मदद कर सकती हूँ ऐसी गिरने के बाद तुभे कुछ स्वादिश खाने की जर्वत है लो खाओ वाव क्या यह फ्राइड एग है इसके आखे बहुत मदेदार है स्वादिश है रंगीन पेंसिल मेरे पास एक अच्छा इडिया है लोगे कुछ अंडे उबालने की जर्वत है यह तयार है और अब हम अंडे को रंगीन पेंसिल के साथ एक फिल्म में मोडते हैं और फिर इलास्टिक बैंड के साथ सब तुष टाई करते हैं और आप राबर बैंड से छुटारा पास सकते हैं फिल्म और पेंसिल हटाडे और आप मैं आपको सबसे जिल्चस चीज दिखाऊंगी अब हम अंडे को एक फूल की तरह काटेंगे कितना संदार एलिक्स के यह जुरूर पसंद आएगा वाव मेरा फेवरेट गम वाव यह कितना लंबा है मैं अब तुम्हें खाने जा रहा हूँ और तुम बहुत स्वादिश्टो वाव मैंने कितना बड़ा बबल बनाने का सपना देखा था और ये रहा बड़ा एलिक्स हाइ यह बबल कहा से आया मुझे उसे छुटकारा पाना है यह अच्छा है कि मैं अपने साथ एक पेंसिल ले आई थी इसे उड़ा आदो एलिक्स तुम कैसे हो मैं ठीक हूँ किवन गम में ढखा हुआ हूँ क्या तो मेरे ले कुछ लाई हो मुझे तुम्हारे नए डेश को ट्राइ करने में खुशी होगी वाव यह फूल बहुत अचीब लग रहे है क्या मुझे उन्हें पेंसिल से खाना है ठीक है चलो ट्राइ करता हूँ वाव कितना स्वादिश बाद अच्छा दादी ने अईरन इधरी छोड़ दिया है चीज का मतलब है वह इस पर काम करूँगी हमें बस यह देखना है कि यह गर्म हो हाँ बिल्कुल सही चलो उसे किचन में ले चले मुझे अंडे चाहिए हेलो सभी अंडो की राजा और रानी मुझे खेद है लेकिन मुझे आपके छोटे को लेने की जरुवत है हेलो लिटिल अग प्रीज अब आप अंडा राज के लिए अपना कर्तवे पूरा करेंगे आपको पकाया जाएगा और खाया जाएगा मैंने विशेश रुप से आपको दिल के आखार में बनाया है ताकि सभी जान जाए कि मैं कितने प्यार से खाना पकाती हूँ अब कि दो स्वाद के लिए थोड़ा नमग डालना बाकी है अब आलेक्स के पास जाने का समय है अब आलेक्स मैं तवाईल ने स्वादिश खाना लेकर आई हूँ जागो फिर से पोरी रात गेम खेल रहा था अगर अलेक्स खुद से नहीं जाग रहा है ति मैं उसे जगाने के लिए कुछ करूँगी अलेक्स उठो मेरी नई डेश ठंडी हो जाएगी और इसका स्वाद उतना अच्छा नहीं होगा जागो मैं कितनी आराम से सो रहा है मैं इसी परदास नहीं कर सकती मुझे ऐसा तरीका चाहिए जो किसी को भी जगा दे हाँ बिल्कुल हाथ, उंगलिया मैं उसे थोड़ा गुद गुदी कर सकती हूँ जागो यह काम किया नैंसी, फिर कभी ऐसा मत करना मैं अभी ट्राइ करता हूँ यह स्वादिश लग रहा है अजबूर, बहुत अच्छा धन्यवाद, अब मैं सो सकता हूँ तुमें पता है, मैं तुमें भी हरा सकती हूँ ओ नहीं आ, मैं गिर रहा हूँ नैंसी, मुझी पकड़ो ओ, सॉरी, तुमें पकड़ने का समय नहीं था चोट लग गई नैंसी, मेरे पीट में बहुत दर्ध हो रहा है मेरे कुरसी भी तूट गई अब मैं किस पर बैट कर गेम खेलूँगा मेरे पास एक अच्छा आइडिया है मैं तुमर्लेक नई कुरसी बनाऊगी चिंता मत करो फैर, मैंने आज एक दर्धन से अधिक अहंडे का इस्तेमाल किया है एक होल्डर जरूर डश्विन में होगा चलो से खोजे इधर कच्रा, कच्रा यह भी नहीं ओ, यह वहाँ है हाँ एलिक्स की नई कुरसी के लिए मुझे ना केवल कुछ दर्धन अंडे के पैक की जर्वत होगी बलकि अलग-अलग रंगों की साथ पानी भी चाहिए होगा इसमें मैं सभी स्टैंड को रंगीन कर सकते हूँ अलग-अलग रंग में इसे रंगोंगी ताकि कुरसी सुन्दर, चमकदार और रंगीन हो जाए वाँ, यह कितना अच्छा लग रहा है बिल्कुल सही और आप मुझे उपर बहुत सारे रंगीन पॉमपॉम लगाने की जर्वत है ताकि अलक्स कुरसी पर आराम से बैट सके वाँ, बहुत सुन्दर बिल्कुल सही अलक्स को इसे तुरंट दिखाना होगा यह कितना भारी है इसके गिरने से पहले जल्दी से इसे ली जाना होगा हाई, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हूँ यह तुम्हारी नई कुरसी है नई कुरसी? तुम्हें मेरे लिए कुरसी बनाई? वाँ, यह कितना नरम और रंगीन है मुझे सच में यह पसंद आया मुझे इसके जाज करनी चाहिए वाँ, हम सच में इसके बैट सकते हैं कितना अच्छा, धन्यवान नैंसी चलो, फिर से गेम खिलते हैं तुम मुझे कैसे छोड़ सकते हो और तुम चालने के साथ कैसे ठालने जा सकती हो और मेरे साथ नहीं और यहा क्या है? वाँ, सेव का पेड़, कितना अच्छा इस पर सेव है मुझे कितनी भूख लगी है मैं वास्ता में एक दो सेव खाना चाहती हूँ वाँ, यह कितना स्वादिस्ट है बहुत अच्छा मुझे इस सेव फ्रेंच फ्रैज बनाने की जर्मत है लेकिन सही सेव तो बहुत उपर है मैं वहाँ कैसे पहुचूंगी मेरे पास एक आइडिया है मैं पेड को थोड़ा हिला सकती हूँ और सेव मेरी टेबल पर गिर जाएगा इसके लिए मुझे बस हेलमेट पहनना है क्योंकि उपर से कुछ भी गिर सकता है देखो, मैंने तुमसे कहा था यहाँ सेव है वाव, यहाँ क्या है वाव, कूल यह एक रसोई गैजट है जो मुझे फ्रेंच प्राइस के आकार में सेव का टुकरा काचने में मदद करेंगे अब इसे शुडू करते है वाव, यह काम कर रहा है कितना अच्छा और बहुत स्वादिश और यह सब कुछ एक सेव के पैकेट में रखना बाकी है और इसे अपने भाई एलक्स को परोश सकते है चलो, जल्दी से उसके पास चले ओम, मैं ध्यान कर रहा हूँ, बृटनी ओम, रास्ते में बताओ ओ लहीं, बृटनी तुमने मेरे ध्यान को क्यो डिस्टरब किया मैंने लगभग जेन को फगड़ लिया क्योंकि मैं तुमाइल ने कुछ सेव फ्राई लाई हूँ यह सामानी फ्रेंच ट्राइस की तरह ही है लेकिन सेव से बना हुआ जल्दी से ट्राई करो, पसंद आया? मैंने बहुत कुशिश की नियुटेला बहुत स्वाधिस है और यह क्या है? और वह कहां जा रहा है? वाव, यहाँ पूरी कंस्ट्रक्शन साइट है यह सबी छोटे लोग अब इश्वस्ति लोग से कुछ अच्छा बना रहे है वाव, यह खिलोना लोग है यह मुझे खाना बनाने भी मदद कर सकता है और मेरे पास एक शांदार आइडिया है यह लोग मुझे फ्रेंच फ्राईस की याद दिलाते है लेकिन आम तोर पर नहीं, बल्कि चौकलिक वाले मैं खुद को छोटी लोग के रूपे फॉयल मोल्ड बनाऊगी फिर मैं अपना फेवरेट न्यूटिला अंदर डालूँगी कमेंट में लिखे क्या आपको न्यूटिला पसंद है एलेक्स और मैं उसे बहुत पसंद करते हैं और अब इसे फ्रेम में डालना होगा और इसे जमने के लिए फ्रेज में रखना होगा और अब मुझे क्या करना चाहिए ठीक है, मैं सोशल मीडिया के लिए कुछ नई फोटो लेना चाहती हूँ तैयार, है काफी समय बीच चुका है यह चॉकलेट फ्राइस को बहार निकालने का समय है वाव, यह बहुत अच्छा निकला हमें इसे तुरन टेस्ट करना होगा हाँ, सब अच्छे से जम गया है हम इसे निकालते हैं और इसे, एलिक्स के पास ले जाते है वाव अलिक्स, मैं तुरने चॉकलेट फ्राइल आई हूँ अलिक्स कहा है अजीब, मैं कमरे में उसका इंजार करूँगी वो कहां चा सकता है खेक है, अब बहुत समय से नहीं और मैं और टॉलरेट नहीं कर सकती वाव, कितना स्वादिश्ट है ब्रिट्नी को थोड़ा डराने का सरी समय है वाव, चॉकलेट चिप्स, कूल, तुमें से जल्दी आजमानत चाहिए ये बहुत स्वादिश्ट है, फाइप स्टार अब हमें इन प्रिंगल्स को हिट करना होगा मैं इस बॉल को फेक रही हूँ वाव, उनके अंदर कुछ और था लेकिन अभी एक चिप्स क्रम में बदल गया है मुझे इसे आजमाना चाहिए वाव, ये स्वादिश्ट है काश मैं चिप्स से फ्रेंच फ्राइज बना पाती वाव, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है मैं चिप्स के टुकडो को असली फ्रेंच फ्राइज बें बदल सकती हूँ मुझे बस एक अंडे को जार में तोडने और अच्छी तरह से हिलाने की जर्वत है ये आविश्वस्ते रूप से स्वादिश्ट होगा अच्छी तरह से मिलाया और इसे माइक्रोवेम में डाला तयार होने तक पकाते हैं बिल्कुल सही यह कितना गर्म है अब सब कुछ मिश्चित रूप से तयार है इसे बाहर निकालना होगा यह कितना अच्छा बना अब केवल सही स्टिक्स में काटने की जर्वत है मेरे पास इसके लिए अच्छा ग्याजट है बस इसे जोर से दवाना है और सब कुछ सही टुक्रों में कट जाता है शानदार बस इसे पैकेट में डालते है और चकने के लिए एलिक्स तो भी आजा सकता है यहां सबसे मुखे बाद बैलन्स बना कर रखना है मैं जरूर सफल होँगा ओ ओ मैं लगबग गिर गया लेकिन मैं अभी ठीक हूँ मुझे सही बैलन्स बिला है ओ हाई बिटनी क्या तुमने मेरे लिए कुछ लाया है बढ़ियां मुझे बहुत भूख लगी है फ्रेंच फ्राइज लेकिन किस से बना हुआ ठीक है चलो यह ट्राइ करता हूँ वाउ चिपसे बने फ्रेंच फ्राइज बहुत ओ नहीं मैं गिरा हूँ मैंने एक बहुत अच्छा स्कूल प्रोजेक्ट बनाया है बॉल के लो हमें यह जासना होगा कि यह काम करता है यानि वाउ यह सच भी काम करता है कितना अच्छा टीचर निश्चित रूप से मुझे ए देगी मुझे कुछ खाना भी बनाना होगा क्या जॉला मुखी केवल इस तरह फूटेगा अलाति यह अभी भी गर में मैं इस पर अपने फेवरिट खटे कैंडी को पिगला सकती हूँ अलेक्स ने लिश्चित रूप से अभी तक खटा कारमेल फ्राइज नहीं खाया होगा वाउ वे कितनी जल्दी पिगल गये हैं अब मोल्ड में सब किस डालते हैं और अब हम इसे बाहर निकालते हैं और देखो बहुत बढ़िया हमने अपने मज़िदार कारमेल फ्राइज को एक पैकेट में रखा और फिर इसे जल्दी से अलेक्स की ओन ली जाते हैं मशीन को सावधानी पुरोग स्टार्ट करना जरूरी है ताकि ये सबी लूप से क्रॉस कर सेके वाव, कितना अच्छा मैं ठीक हो, मैंने तुम्हेंने एक नया फ्रेंच फ्राइज बनाया है इसे ट्राइज करो वाव, यह बहुत अच्छा लग रहा है चलो, इसे चकता हूँ वाव, बहुत हाड है, क्यो? वाव, तो इसे चाटना होगा वाव, मैंने निश्यत्रूप से अभी तक कारामेन फ्राइज नहीं खाया है मुझे यह बहुत पसंद आया मैं इसे पूरा खाने के लिए तयार हूँ खूल रेसेपी, मैं इसे फाइब स्टार देता हूँ इसे रोल करना इतना मुश्किल क्यों है मैं बहुत थक गई हूँ और यह क्या है, यह बाइट के तरह दिखता है अ, असल में एक चाकू है वाव, यह अच्छा है यह निश्यत्रूप से डोग और छोटे टुकर में काटने मेरी मदब करेगा मुझे लगता है एक बड़ा सा फ्रेंच फ्राइज बन जाएगा सब कुछ कट गया है, मदब के लिए धनिवाद बाई और अब हम सब कुछ एक बेकिंग शीट पर डालते हैं और इसे आवन में सेखने के लिए भेजते हैं जल्दी मिलते हैं फ्राइज काफी समय हो गया, आव या निशीत रूप से फ्यार हो गया होगा वाव, सब कुछ तयार है, कितना अच्छा हमें जल से जल एक पैकेट में सब कुछ डालना होगा और इसे एलेक्स को सर्थ करेंगे वाव, यह असले फ्रेंच फ्राइज की तरह दिख रहा है वाव, यह कुदने के लिए बहुत अच्छा है आव, मेरा बैलेक्स भिगड़ गया एलेक्स, एलेक्स, क्या तुम ठीक हो मुझे पता है, यह तुम्हारी मदद करेगा मेरी नई फ्रेंच फ्राइज, जल्दी ट्राइज करो बेशक, चलो वाव, यह नए तरह का लग रहा है मैं कहता हूँ वाव, यह अच्छा है, मुझे और दो मैं निश्च जूपस इस फ्राइज को पांच में से पांच दूँगा फ्रेंच फ्राइज की धेर से मुझे क्या बनाना चाहिए ओ हाँ, मुझे पता है, सबसे पहले मुझे एक बड़े कंटेनर की जर्वत होगी जहां मुझे केथली से पानी डालना होगा यह मुश्किल हो सकता है लेकिन इसे कर सकते हैं अब हमें फ्राइज के लिए सभी पैकेज़ों को चम के लिए रंगों में रंगने के लिए कुछ रंगीन पानी डालना होगा यह बहुत खुशरत लगेगा कैयार अब महत्पुलिगे है कि यह गिरना नहीं चाहिए अब हमने सभी पैकेट्स को डाल दिया अब हम अपने वर्किंग प्लेस को इससे सजा सकते है इसे अलेक्स के पास ले जाने की जरुवत है क्योंकि उसका टेबिल हमेशा खराब ही रहता है ओ नहीं बिटनी मैं पकड़ता हूँ तुम इतने सारे खाली फ्रेंस फ्राइज पैकेट्स क्यों लाई हो क्या तुम इसे मेरे बोर्ट पर से जाना चाहती हो ना मैं तुम्हारी मदद करता हूँ चलो इस बोर्ट को साफ करे ये पैकेट्स उस पर बहुत अच्छे लगेंगे अब सब कुछ तयार है और अब तुम्हारा टेबिल हमेशा सिस्टेमेटिक रहेगा तुम्हें बस इन सभी पैकेट्स में अपनी पेंसिल, मारकर और दूसरी चीजों को डाल कर रखना होगा कम जगा में अच्छी तरह से रखना इतना असान और सरल है वाव धन्यवाद अब हम रंग लेते हैं या सही रहेगा और इसमें अंडा डालते हैं वाव वाव ये कितना सुन्दर लग रहा है और लाइट बन करने का समय है ये भगवान ये बहुत ही अच्छा लग रहा है हाँ ये क्रिसपोर्ट है ओ ओ ओ ओ मुझे खेद है गल्पी से क्या तुम भी वही सोच रही हूँ जो मैं सोच रहा हूँ एक कलर कितना अच्छा लग रहा है लेकिन रेंबोल के सभी रान सौ गुना बेतर है या हुआ ना हाँ ये निश्चित रूप से फाइफ स्टाइल लाइफ है हाँ इस बार ये निश्चित रूप से काम करेगा तुम मेरे हो मेरे प्यारे एक बार और हमेशा के लिए अम मैं वह वहाँ है जर्वत है किस की यहाँ क्या चल रहा है आरे बिटनी ये सब बक्वास करना बंद करो इस पूल लाइफ हैक की जाज करो चलो च्राइब करते है क्या हाँ तो बढ़ो आगे तो यह बोतल एकदम सही है इसे मेरे लिए छोड़ दो मैं इस सोडा से जल्दी ले बटलूँगा सोपर ठीक है और इस तरह अंडा हाँ यह बैम और यह यहाँ रहा एक मुबत्ती डालते है और उसे जलाते है और यह रहा रियल मुमेंट कुछ नहीं हो रहा है है हमारे पास बहुत सारी मुबत्तिया है और यह यह पकवास है तीन मुबत्तिया यह निश्य क्रूप से काम करेगा नाइफ हैक रुखो तू स्टार्स हैपी बर्टे ये क्या गिफ्ट में लिए बहुत बहुत धन्यवाद वह कितने बड़े हैं बूरिंग ब्रिटनी देखो हमें बस इस लाइफ हैक को किसी दर ट्राइ करना है क्या कहती हो ठीक है हमारे पास इसके लिए सब कुछ है चलो जल्दी करो तो यहां अंडे है और यहां हमारे स्पार्कलर है अब हम अंडे को ठीक से लगाएंगे और अब स्पार्क यह तेजी से लक्ष की ओर बढ़ रहा है आगे क्या होगा ओ यार यह काम किया हाँ और अंडा भी खराम नहीं हुआ बहुत अच्छा मुझे यह बहुत पसंद आया स्वादिश्ट तुम खाओगी धन्यवाद लाइफ है फाइफ स्टार तो टिक टॉक में नया क्या है वाव यह हुई न बात वाव हमें बस इसी आजमाना है चलो बिटनी के पास जाता हूँ योगा इस तरह कभी कभी यह मुश्किल होता है आरे बिटनी तुम्हाँ क्या सो गई हो क्या उठो यह नए लाइफ हैट को चेक करने का समय है तुम्हें यह कैसा लग रहा है जल्दी करो मेरे पीछे आओ तो हम फ्रीट से सभी अंडे लेते हैं यह वाला और यहाँ यहाँ रख दिया और यहाँ यह कैटल बेल आओच एलेक्स तुम चीजों को मुश्किल बनाना पसंद करते हो हमें कैटल बेल की जरुवत क्यों है देखो यह कैसे किया जाता है यहाँ चलो ऐसे आओओ यह काम किया चलो देखो मैं करके दिखाती हो उपस यह कितना बज़ेदार है पाइव स्टार्ट एलेक्स मुझे खाना बनाने में डिस्टा मत करो कुम्हारी पास वा क्या है यह दिल्चस्प है चलो इसे ट्राइ करें यह एक्वेरियम सही रहेगा ठीक है चलो काम करते हैं हमने सभी अंडे एक साथ रखे यही न बात बढ़िया आप देनेगर हाँ हम पूरे पैकेश को बाहर निकालते है बढ़िया अब थोड़ा इज़ार करना बागी है लगता है जल्दी त्यार हो जाएगा हो गया बहुत टाइम लग रहा है मुझे नीद आ रही है ओ आखिरकार सुलो मुझे लगता है हमने कर लिया है वाव कितना अच्छा वाव वह ऐसे ही बन गया है स्क्वेस मुझे स्क्वेस बहुत पसंद है हम दिन बर इससे खेल सकते हैं यह बहुत मज़ेदार है फाव स्टार यह लो और यह आपके लिए ओह मैं कितना ठग गया हूँ क्या यह नहीं हो सकता इतना अच्छा लाइफ है खैर ने निंजार कर सकती है बेटनी मुझे आशाय तुम सोई नहीं होगी आरे उठो बहर हमारे पास एक जरूरी काम है फो फीक है पैजि तुम सोना चाहती हो तो मैं यह कुल लाइफ है खुदी करूँगा यह वाल इसके लिए सही सामान डूलना है यह यह ठीक रहेगा यह वाला मैं इसे ले लेता हूँ यह शोर कैसा है क्या कोई चोर आ गया है बेटर होगा तुम दूर रहो मुझे कॉल्पु आता है यह कौन है अलेक्स तुम यह क्या कर रहे हो ठीक है चलो इसे ट्राइ करे चलो बस चुपड़ा हो चलो चलते है तो चलो लेगिंग लेते है और उसमें अंडा डालते है हमारे अंडे के लिए एक असली मनोरंदिक पार्क का इंजाम करते है यह कितना वज़ेदार है माफ करू भाई वहाँ क्या है क्या लगता हमने कर लिया अब हम पता लगाएंगे थोड़ा और धैरी बिटनी और अब यहाँ यह है असली मोमेंट हम इसे साफ करते है शेल हटाएंगे और इसे कातेंगे यह बेकार है यह भी ठीक वैसा नहीं है जिसकी जरुवत है और यह हाँ यहाँ सब कुछ वैसा ही निकला जैसा उसे होना चाहिए फोर स्टार बुरा नहीं है अरे बिटनी क्या तुम वास्ता में कुछ अच्छा देखना चाहती हो कुछ मज़ेदार सा हाँ इसे पकड़ो अब तुम सब कुछ देखोगी चलो इसमें गुलाबी रंग डालते है और इसमें पीला और इसमें नीला दूसरे रंगों को भी नहीं बूला है तो अब एक खाली सफेद कैनवस लेते है और बैम अलेक्स अरे यह वास्तम में बज़ेदार है मैं इसे महसूस कर सकती हूँ कि मेरा स्ट्रेस घट रहा है और मोड भी अच्छा हो जाता है बस केवल उस पिक्चर पर देखो कितना सुन्दर बना है पाइव स्टार चलते हैं ये वाव कितना कोक है शेर्ज बहर शर्ट लगा लो मैं एक घूट में पूरी बोतल पी सकता हूँ हाँ मैं भी वह कर सकती हूँ और अब हम कैंडी भर सकते हैं बस ये गिरे ना हाँ हम इसे दूसरी बोतल में पिर डालने के लिए पानी की जर्वत होगी जिसे मैंने अच्छी तनसित होया है और मैंने उनो काड़ लिया है ताकि पानी न दिरे क्या तुम तयार हो फिर मैं से पलट देती हो चलो खिशते हैं वाव ये काम कर गया देखो ये कितना सुन्दर है सही कह रहे हो ये मस है हमने अच्छा किया वाव ये लाइफ है जाज के लाइख है मैं यहाँ हरा लगाऊंगी और यह एकदम सही होगा तुम मास्टर हो धन्यवाद देखो मुझी क्या मिला है तुम क्या सूस्ती हो ये अच्छा है एक सेकेड सभी रांगी कर्था कर लिया चलो चलते है अरे मेरी ले रुको मुझी दूठ पिये बहुत समय हो गया है तुम्हारी मूचे मन गई है चलो दूठ डालने का समय है बस एक सेकेड अब क्या होगा मुझे किस पेंट से शुरू करना चाहिए चलो बैंग मी लेती हूँ यह खोल क्यों नहीं रहा है बेंट सुप गया है क्या लाओ मैं तुम्हारी मदद करता हूँ चलो देखते है मैंने आज पूश अपस करके अपने हाथों को मद्विद बनाया है आरी से कैसा रहेगा उफ चलो खुलो आँ यह काम किया यहलो हुरे सभी रंग प्लेट पर है अब केवल इसमें डालना है देचर देंट हाँ इसे एक कॉटल स्वैपल गिरा कर दूर में डालना होगा कूल वाओ देखो सूपर हमने कर लिया हाँ हाइफाइब मेरे बॉइफरेंट ने फूल भेजा है कितना प्यारा हेलो क्या तुमने वह देखा कहा ओ फूलो के साथ एक लाइफ है आई डिया अच्छा है ओ वाओ वाओ क्या खुश्बू है आई भाई खाना बन करो चलो जूस बनाते है ठीक है मैं गाजर से शुरू करूँगा एक सेकें और यह हो गया फिर मैं सैलरी डालूँगा बहुत हरा क्या तुम टमाटर के बारे में भूल गया लाल रंग कोई बुरा नहीं होगा और मैं पीला केला लोंगी हाँ यह कितना अच्छा है अगर सब तयार है तो आगे बढ़े इस विच हम खेल सकते है मैं जीत गई आर्म रेस्लिंग कैसा रहेगा मैं फिर से जीती ओ भाई जागो देखो हमारा लाइफ एक काम कर रहा है वाउ फोल कितने रंगीन हो गया है यह तो बहुत अच्छा है यह ब्लॉगर्स भी न यह फनी होता है जब वो खुद को एक स्टार समझती है क्या तुम्हें एक नया लाइफ एक देखना चाहती हो हम एक बोतल में जेली बनाएंगे खुल है ना मुझे यह पसंद है चलो करते है मेरे गले में खराश है मुझे इसे कोक के साथ ठिक करना होगा वाव कितना स्वादिस है और मुझे कुछ कैंडी मिली एक पैक काफी नहीं होगा मैं एकी बार में सब खोल देता हूँ जितना ज़्यादा उतना अच्छा वाव चलो उन्हें रंगों से छाटे और वाव देखो कितना अच्छा लग रहा है मैं रेन्बो के सभी रंगों को शामिल करूँगा ताकि वे खूब सूटी से जिन मिलाए वाव अब इसमें कॉन सिर्फ डालेंगे चलो भाई वाव बढ़िया अब बोतल को फ्रीज में रखना होगा और इसके जमनी तक इंजार करना होगा मुझसे बहुत इंजार नहीं हो रहा है क्या तुम्हारे मुवे भी पानी आ रहा है वाव कूल हमने किया यह कमाल का है मुझे भी चाहिए क्या मैं अहां बेशक सूपर कितने सुन्दर कैंडी है यह बहुत स्वाधिस्ट है वाव कूल लाइफ है धन्यवाद भाई मुझे बीमार होना बिल्कुल पसंद नहीं है यह भयानक है तुमारी तगित कैसी है मुझे यकिन है यह तुम्हें खुश करेगा यह एक लाइफ हैक है कैसे एक लावा लम बना सकते है तुम इसे बनाना भी चाहती थी एक सेकेंड रुको यहाँ यह एस्पिरिन ले लो घन्यवाद अब मैं इसे जल्दी से बनाऊगा और अपनी बहन को सर्प्राइस करूँगा सबसे पहले क्या करना है हाँ बानी डालना है फिर पेंच ओ लाल उसका फेवरिट रंग है अब हमें सब कुछ अच्छी तरह से मिलाना है हाँ ऐसे तयार लगता है यहाँ तेल की जर्वत है क्या यह नारियल तेल है? चलेगा मुझे लगता है इतना काफी होगा और एस्प्रीम यह यह मेगा सुन्दर है मेरी बहन जरूर बहुत कुछ हो जाएगी जागो सिस देखो मैं तुमारे लिए क्या लाया हूँ तहां वाह लावा लाम बन गया यह मस्त है धन्यवाद तुम जीनियस हो मैं इसे अपनी जगह पर रखूँगी मैं ठक गया हूँ यह क्या कितने जोर से चोट लगी मैं इसे बाद में देखूँगा मैंने मुझे बहन को खोजना है मैं मुश्किल से बच पाया माफ करना मैं गलती से इसे भून जाओ बेतर होगा तुम इसे देखो यह जाज करने लायक है मेरे पास कुछ बैलून्स बचे है चलो कीचन में चलते है वाव इस एक्सपरिमेंट के लिए हमें सोडा और सिर्का की जर्वत होगी और एक फानल भी अब मुझे एक बैलून दो अच्छ ठीक है लो अब हम इसे पनल पर कसकर लगाते है और इसे सोडा से भरते है सूपर अब हम सिर्का पर ये गुबारा डालेंगे और तुम तयार हो पहले से कहीं जादा तो फिर शुरू करते है वाव देखो यह फूल रहा है वाव यह अद्बुद है भॉगवर्ट्स के जादू की तरह यह फटेगा तो नहीं ओ कुछ दिल्चास मुझे एक नया रेंबो लाइफ हैक मिला है इसे तुरन बेटनी को दिखाना होगा हाँ नहीं देखो मैं शैप हो ओ क्या था जोट तो नहीं लगी सब ठीक है देखो मुझे क्या मिला है क्या कहती हो ठीक है चलो इसे देखे मुझे स्केट दो नहीं यह मेरा फेवरिट स्केट है किसी अच्छे तरीके से दे दो किसी हाल में नहीं रुखो मेरे पास एक आईडिया है पापा का लैपटॉप कैसा रहेगा मुझे उसके लिए खेद नहीं है अच्छा ठीक है चलो मैं पेंट स्प्रे करने जा रही हूँ कितना सुन्दर तुम्हें पसंद आया वाव और आप क्रीम मैं सूरत बनाऊंगी अब इस पर काला रंग लगाना है और फिर पानी से धो देना है वाव बहुत सुन्दर तुम्हें लैपटॉप को कितनी खुबसूरती से सुजाया है पापा खुश हो जाएंगे शाबास बहन क्या यह कैट फूड है यहलो दोस्ट खाओ वाव बहुत बढ़िया व्रितनी तुम्हें विश्वास नहीं हुआ कि मुझे क्या मिला है वाव क्या है मुझे भी यह चाहिए चलो इसे करे मैं कुछ कैंडी डालने जा रही हूँ वह प्लेट पर तिप्ले अच्छे से कूर्द रहे है तुम इसे फैलाओ और मैं पानी लेता हूँ अरे इसे लाइफ है के लिए भचाओ ठीक है वाव यह नहीं हो सकता वाव तुम हाद बुद हो तुम्हें स्ट्रॉच आईए बड़ी आइडिया यह मस्त है देखो यह मज़ेदार है तुम्हें खुद को देखना चाहिए बिल्ली की हाखो को देखो उसने भी स्कीटल्स पिलिया कितना दुरावना अरे पॉपकर कहा है क्या यह खत्म हो गया है ओ नहीं केवल दाने बचे है यह अच्छा नहीं है एक मिनाट रुको मुझे याद आया कल मैंने एक फूल लाइफ एक देखा था तुम्हें क्या लगता है मुझे इसे देखने दो वाउ यह अच्छे समय पर याद आ गया चलो कुछ और पॉपकर्ण बनाते है हमारे पास एक फ्राइंग पैल है दाने भरे बस कुजदे और तयार क्या हम स्पिसल्स भी मिलाएंगे शायद यह सच्छो की कैंडी पॉपकर्ण को रंग सकती है काश यह काम कर जाए मुझे बहुत भूख लगी है तुम्हें देखा हाँ यह काम कर रहा है वह पॉपकर्ण ओर रहा है हाँ बस अरे कुछ करो ढ़कर्ण कहां है लगता है अब सब ठीक है देखो यह मस्त है वह बुकर्ण कहीं के को मैं पेटू हो यह अच्छा था हमने अच्छा किया